आप सभी के favourite serial Banni Chow home delivery का आज का एपिसोड रहा बेहद ही ज़्यादा धमाकेदार। वेल आखिरकार क्या है ये पूरी अपडेट, चलिए बताते हैं आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं सृष्टि आप सबका स्वागत करती हूँ bollywood spy में। वेल जैसा कि हमने आज के एपिसोड में देखा कि बन्नी घर में आ चुकी है, लेकिन बन्नी घर में आते के साथ ही कबीर के थ्रू बहुत ही ज़्यादा परेशान की जा रही हैं। जी हाँ, कबीर बन्नी के कमरे की लाइट को ऑफ कर देते हैं, जिसके बाद की बन्नी बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती हैं और बन्नी के साथ कान्हा भी बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। लेकिन इस दौरान हम ये देखते हैं कि चार्मी उनकी मदद करती है केटल और दूध लाकर, जिसके बाद कि बन्नी बच्चे को दूध पिला सकती है। लेकिन जब दूध ठंडा हो जाता है तो वहाँ पर लाइट नहीं होती है ताकि केटल में बन्नी दूध को गर्म कर पाए। लेकिन वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि कबीर ही आइडिया देते हैं कि क्या मैं मोमबत्ती भेजूं, यानी कि बन्नी को आइडिया आ जाता है कि कैंडल से वो दूध को गर्म भी कर सकती है। जिसके बाद कि बन्नी कैंडल जलाती है और दूध को गर्म करके बच्चे को पिलाती हैं और बच्चे को शांत करती हैं। वहीं दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि थोड़ा गाना बजाना होता है और कबीर और बन्नी के बीच में टक्कर भी होता है। वहीं इसके साथ साथ जो चार्मी है उनके बच्चे की मेंटल हालत ख़राब है और कहीं ना कहीं इसी वजह से घर वाले रो रहे होते हैं, क्योंकि डॉक्टर ने एक बीमारी बताया है एपिलेप्सी को लेकर, जो कि चार्मी के बच्चे को है। ऐसे में कबीर बेहद ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और कबीर जहां एक तरफ दिखावा भी करते हैं कि उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वहीं दूसरी तरफ वो चिंता भी जताते नज़र आते हैं। वेल अब देखना बेहद ही दिलचस्प होगा कि अपकमिंग ट्रैक में और किस किस तरह से बन्नी को परेशान करेंगे कबीर। वेल आखिरकार आप हैं कितने ज़्यादा एक्साइटेड अपकमिंग ट्रैक के लिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।